दोस्तों जब हम किसी के मर्डर की केस को सुनते हैं तो हमें लगता है कि एक होई सिंपल सा मर्डर होगा पर कही बार इसके पीछे की सचाई दिल देला देने वाली होती हैं कुछ ऐसा ही हुआ ही हमारी आज की मुवी में जिसका नाम है डायरी तो चरिये जादा दिरेना करते ह हम बढ़ते हैं सीधे मुवी की तरह मुवी के स्टार्टिक सीन में हमें एक कपल दिखाई देता ही जो अपने गाड़ी से उटी जा रहे होते हैं थोड़ी देर ड्रावी करने के माद ओ एक हिल एरिया में पहुँचते ही और ड्रावी करहा आदमी अपने माईब को नीन से जगा कर बताता है कि हम 13 हेरपिन बेंड के पास से अभी गुजरने वाले हैं ए एरिया का भी बरनाम होता है यान की हॉंटेड होता है और जो कोही राथ को इस एरिया से गुजरता है उनके गाड़ी के सामने एक औरत अपने बच्चे को लेकर रोड क्रोस करती है और जो कोह भी उसके पास रुखता है तो उसका अंत जरूर होता है और यही सब बाते ओ दोनों कर रहे होते है तब ही उनके गाड़ी 13 हेरपिन बेंड के पास पहुंच जाती है और उनकी गाड़ी किसी चीज से टकरा जाती है और उस आदमी का गाड़ी पर से कंट्रोल जाने से उन द दोनों का एक्सिडेंट हो जाता है और अगले सीन में हम टीवी पर इसी घटना की न्यूस भी देखते है तब हमें पता चलता है कि 13 हेरपिन बेंड के पास एक्सिडेंट लगातार होते रहते थे और कुछ लोगों का मानना था कि ओ जगह हॉंटेड है और कुछ लोगों का मानना था कि ओ टर्णी ऐसा है कि सामने से आने वाली वहिकल दिखाई नहीं देती जिस वजह से एक्सिडेंट होते है अब सीन शिप्ट होता है और हम तामिल लाडों के ओपिसर का ट्रेनिंग कैम देखते है जहाँ पर उन सब ओपिसर्स का ट्रेनिंग का लास्ट दे होता ह वहां हम वर्धा नाम के एक ओपिसर को भी देखते हैं और वहां का एक ओपिसर उन सब लोगों को बोलता है कि तामिल लाड़ों में ऐसे बहुत से केस है जिनका सॉल नहीं किया गया है और उन सब अनसॉल केसिस के फाइल्स मेरे पीछे के रैक्स में है और आप लोगों को इसमें से एक फाइल को उठा कर केस सॉल करना है सब लोग एक एक फाइल लेकर केस सॉल करने के लिए चले जाते हैं और वर्धा को भी एक फाइल मिलती है जिसमें एक कपल का 16 साल पहले उटी के होटल में मर्डर हुआता और फुलिस को इस केस के बार में कुछ भी information नहीं मिलिती अब वर्धा इस केस को solve करने के लिए उठी चला जाता है और वहाँ ओ एन इंस्पेक्टर T. से दूपदी से मिलता है और वर्धा को पवित्र नहाम की यसाय से मिलवाती है जो वर्धा को इस केस में assign करने वाली होती ह अब पवित्रा वर्धा को लेकर एक इटार कॉंस्टेबल के पास जाती है जो 16 साल पहले इसी केस के उपर काम कर रहे थे वो वर्धा को बुलते है कि इस केस की चांच एक पॉइंट पर आकर रूप कही थी और उसके आगे हमें कुछ भी नहीं मिला था यान की उनका कहना था कि उस बक्ता में कुछ नहीं मिला तो तुमें 16 साल के बाद क्या मिलेगा और वो कॉंस्टेबल वर्धा को दूसरी केस पर इन्वेस्टिकेशन करने के लिए बोल कर वहां से लट जाने के लिए बूलता है पर वर्धा को यखिन होता है कि वो अपने लेवल पे नया जरूर कुछ डूण लेगा और कॉंस्टेबल 16 साल पहले की ओपाइल वर्धा को दे देते हैं वासे लोटते वाक्त वर्धा पवित्रा से कहता है कि हम इस केस के डिटेल इन्वेस्टिकेशन करने के लिए आसपास के जगह की पोलिस स्टेशन जाकर 16 साल पहले की सिमिलर केसिस को डूणना होगा ताकि हमें यहां कोई मर्डर का पैटन तो नहीं है न वो हमें पता चलेगा इसी बीच वर्धा और पवित्रा में हलका हलका प्यार होने लगता है और इसी बीच वो दोनों वर्धा के गौड पादर से मिलने के लिए चर्श में जाते हैं ऐसे ही कुछ दिन बीच आते हैं पर इनके हाथों कुछ भी ठोस प्रूब नहीं मिलेते इसी बीच पवित्रा के पूलिस टेशन में एक कपल अपने लड़की की मिसिंग रिपोर्ट लिखवाने आते ही और शायद इन दोनों केस के पीचे के कल्पिड जै कुमार और अनंत से ने उसके बाद वर्धा पवित्रा के संग बाहर जाता ही तब शोकिंगली उसकी कार गाइब होती है सिसे टीवी फूटेज चेक करने पर उन्हें पता चलता है कि सत्या नाम के आद्मी ने उसकी कार चुराई है वर्धा के लिए उस कार को डूरना बहुत जादा इंपोर्टन था क्योंकि वर्धा की सर्वीज गन और इस केस की इंपोर्टन फाइल्स उसमें ही थी अब इहां से सीन शीफ्ट होता है और हम तीन चोरों को देखते हैं जिनका नाम होता है सीता रासू, जैखुमार और आनत एतीनों एक होटल में एक कपल को मार कर उनके गहनी और पैसे चुरा कर वहां से बाग जाते हैं और ऊडि स्टेशन पर आकर वहां से ऊडिके बाहर जाने वाले एक बस में चड़ जाते हैं जिस बस का नंबर होता है टिन फोर थ्री अन जीरो सेवन वन फाइप बस में चड़ते वक्त सीता रासू को कुछ अजीब सा फिलोता है जब वो बस में चड़ता हैं तब बस में दो पैसंजर बेटे होते हैं एक साधू माता और एक मिनाक्षी नाम की लेडी अब थोड़ी बस आगे जाकर रुखती हैं जहां पर लीजी नाम की एक लड़की को उसके पापा बस में बिठा कर चले जाते हैं पिर आगे हम एक लड़के को मिलते हैं जिसके गल्फेन की कल शादी होने वाली थी जिस वज़ाव से उस लड़की ने इस लड़के को उसके घर बुलाया था और वहां से ओ दोनों भाग जाने वाले थे अगले सिन में हम सत्या को देखते हैं जहाँ पर वह एक जगह जाकर वर्धा की कार एक आदमी को बेच देता ही और वहां से जाते वक्त उसे ऐसा में सूस होता है कि यहां किसी को बंदिप बनाया हुआ है पर वह इस बात को इग्नोर करके वहां से चला जाता ही तब ये वर्धा और पवित्रा कार को ढूनते ढूनते उस जग आ जाते हैं जहाँ पर सत्या ने कार बेची थी इधर बस में भी एक मा और उसका बच्चा चड़ जाते ही और थुड़ी देर माद रागवी और इजील गरशेकरं के आदमियों से बचने के लिए इस बस में चड़ जाते ही और इधर वर्धा अपनी कार को वहाँ से लेता ही और साथ में उस लड़की को भी बचाता ही जिसक सिर्फ कार बीची है बाकी का सामार शायद सत्या ले गया होगा और जिस लड़की को वर्धानी बचाया था वही लड़की थी जिसकी मिसिंग रिपोर्ट लिखवाने एक कपल पवित्रा के पुलिस टेशन में आया था अब बस में इजील और रागवी अपनी कहानी पैसें को अपने गुंडों के हाथों बहुत पिटवाया जिसमें इजील के फैदर की मौत हो गई तब बस का कंड़क्टर उन्हें पूछता है कि तुम अब आगे का करोगे तब रागवी उन्हें बताती है कि मेने अपने संग गोल्ड और पेसे लिये हैं जिसकी मदस से हम आगे क जिन्दगी शुरू करेंगे उसकी बाते सुनकर ओ तीनों चोर चौकरने हो जाते हैं और प्लान बनाने लगते हैं कि किसी भी तरह रागवी की बैग चिरानेनी चाहिए अब बस में एक लायर बेटा होता है और रागवी और इजील को बोलता है कि आप दोनों को जल से जल शादी कर लेनी चाहिए उससे कोई आपका कुछ भी बिघण नहीं सकता फिर बस में बेटे एक ओर लड़ी बोलती है कि आगे एक टेमपल आने वाला है वहाई हम इन दोरों की शादी करवा देते हैं और थोड़ी देर बाद और सम लोग बस से उतर कर उन दोरों की शादी क करवाने के लिए जाते ही और अब बस में सिर्फ एक सादो माता सोई होती है उसकी कुछ देरबान नीन खुलती है और बस में किसी को न देखकर और बहुत ज़्यादा डर जाती है और बाहर देखने पर उसे बस की विंडो पर अजिव से चेहरे और हैंड प्रिंट्स दिख लगते हैं जो देखकर सादो माता नीचे बेड़ चाती है और भगवान का नाम लेती है इधर इजिल और रागवी की शानी होती है और सम लोग वापस से बस में आते हैं और जर्नी कंटिनी करते हैं कुछ देर बाद कुछ पैसेंजर्स बस से उतर चाते हैं और उन्हें रा वाल एक छोटी बच्चे मुलते हैं कि हमने तो अभी इन दोनों की शाली करवा दी है और गनश्यकर के आदमी गुस्य से इन लोगों को गाड़ी के नीचे कुचल कर बस के पीछे निकल जाते हैं इधर बस में हम देखते हैं कि सादू माता के डरे हुए चेहे को देखकर उनक के पास वाला एक आदमी उन्हें पूछता है कि क्या हुआ तो सादू माता अपने साथ बस में होए गटना को उसको बताती है तब वो आदमी बोलता है कि मुझे भी इस बस में अजीमी मेसुस हो रहा है और मुझे एस सब निगेटिव वाइप्स लीजी की तरफ से आ रही ह इसा लग रहा है तब वो आदमी लीजी के पास जगकर उसे नीन से उटाता है तब लीजी का फेस एकदम भूत जिसा दिख रहाता यह देखकर वो डर जाता है और अपने सीप पर आकर बेट जाता है और दोनों डिसाइड करते हैं कि अगला स्टॉम जो भी आएगा हम बस स उतर जाएंगे और थोड़ी देरे में ही एक आदमी बस को चेक करने के लिए उतरता है तब सादू माता और दूसरा आदमी बस से उतर जाते ही और उस बस चेक करने वाले आदमी को मोलते हैं कि बस में बूत है और जब वो आदमी इन दोनों को नीचे चोड़ कर बस में haunted होने की खबर देती है तब वर्दा उस बस को follow करता है और पवित्रा को सत्या को ढूणने के लिए बेज देता है अब हम बस में देखते हैं कि सारे passengers सो रहे होते है तब ही जैकुमार रागवी के bag में जो गेने होते है उसे चुराने के लिए जाता है पर तब ही उसको एक छोटी बच्ची देख लेती है और जो और से चिलाती है और उसकी आवाज सुनकर सारे passengers जाग जाते है तब जैकुमार और उसके साथी चाको वगेरा दिखा कर सबको डराने दमकाने लगते हैं तब ही बस में वर्धा चड़ जाता है और जैकुमार उनके साथी उनसंग फाइड करता है और उनके पास सम गहने ले लेता है तब ही उसको उस गहनों में एक पुराना नेकलिस दिखाए देता है जो 16 साल पहले की केस की फाइल में उसे दिखाता अब बस 13 हेरपिन बेंट के पास आ जाती है और वर्धा को भी कुछ डरावने एकस्पिरेंस आने लगते है पिर वर्धा इन सब बातों को इग्नोर करता है और इन तीन चोरों की पूछताश करता है और इन तीनों के नाम जानने के बाद उसे लगता है कि एतीन नाम उसने पहले भी कही सुने है तब वर्धा को बता देते हैं कि अभी अभी उन्होंने होटल रोजगारण के पास वाले किसी होटल में एक कपल का मर्डर करके उनके गहने चुरा लिये है ये सुनकर वर्धा है इन फॉर्मेशन अपने टीम को शेर करता है और होटल रोजगारण के आज पास के सभी होटल्स चेक करने के लिए बोलता है और बात में वर्धा पवित्रा को कॉल करके सब इन फॉर्मेशन देता है और बोलता है कि मुझे इस बस में कुछ अजीव सा पिलू रहा है तब पवित्रा उसे उस बस का नंबर शेर करने के लिए बोलती है ताकि ओबस के बारे में कुछ इन फॉर्मेशन निकाल पाई और तब तक वर्धा पैसंजर से पूछ ताच करता है ओ लीजी के पास चाता है तब लीजी उसे बोलती है कि मुझे अभी अभी सपना आया था कि तुम गण से किसी को शूट कर रहे हो पर वर्धा बोलता है ऐसे केसे हो सकता है मेरी गण तो मेरे पास है ये नहीं आगे रागवी और इजीर से बाते करते वक्त वर्धा को पता चलता है कि रागवी उटी के MLA की बेटी है और उनके पास इतनी पावर है कि ओर रागवी को कही से भी टूर निकाल सकते है दूसरी तरफ पपित्रा उटी बस सेर्विस के पास जाकर इस बस के बारे में पूछती है तब वहाँ उसे एक शौकिंगली बात पता चलती है वहाँ का एक आप में उसे बताता है कि ए बस तो नमबर रेकॉर्ड में एक्जिस्ट ही नहीं करती और उटी की लास्ट बस तो रात के गैरा बजे ही निकल चुकी है और इधर उस बस में सत्या भी चड़ जाता है और वर्दा उसे तूरत पहचान लेता है और उसके पास से उसकी गन और केस की फाइल्स वर्दा को मिल जाती है और सिन कट हो जाता है और हम उटी के हर होटल में पुलिस को देखते है पर अभी उनको एसा एक भी होटल नहीं मिलाता जहां मर्डर हुआ ही इधर पवित्रा वर्धा को कॉल करके बताती है कि तुम जिस बस में चड़े हो और रेकॉर्ड में एक्जिस्ट ही नहीं करती। उसके बाते सुनकर वर्धा हैरान हो जाता है। तब एक जगह पर आकर बस रुख जाती है क्योंकि बस के सामने गरशेकरां के गुंडे आ चुक जो लिजी को थोड़े दिर पहले आया था। और सच हुआ था अब बस का ड्राइवर मर जाने की वजह से बस रोड से हड़ जाती है। और मुवी का वही स्टार्टिंग का सिंदिक आते हैं जहां पर एक कपल का कार एक्स्टेंड हुआ था और वो मर गए थी। और आप अपने साथ और दिन लोगों को बचा लेता हैं और बस काई में चल जाती है। अगले दिन सुभ़ वहाँ पूलीस और एम्मूलस आती है और क्रेन की हेल्प से काई में गिरी बस को उपर निकाला जाता है। पर चोकाने वाली बात एह होती है कि जो बस कल राती खाई में ग मत हुई हो पर उसमें सिर्फ एक आदमी की जो लीजी के पीछे बेटा था उसकी बाड़ी फ्रेश थी अब यहां से वर्दा और पवीत्रा उस बस की इंफॉर्मेशन निकालने के लिए ओल्ड रेकॉर्ड चेक करते हैं तब उन्हें 16 साल पहले के रेकॉर्ड से पता चलता है कि यह बस अचानक से रातो रहा थी गाइब हो गई थी और 16 साल पहले उटी के एक होटल में एक कपल का मर्डर भी हुआ था अब वहां से जाती वक्त वर्दा पवीत्रा को बोलता है कि मुझे ऐसा लग रहा है कि मैंने कल राट टाइम में पीछे रेवल किया और 16 साल के उस इंस्डेंट को अपने सामने होते हुए देखा अब वर्दा इस केस के सारे सबुत इकटे करता ही और घनशेकरं को अपनी बेटी और इजिल के कटल के लिए अरेस्ट करता ही उसके बाद वर्दा फादर के पाच आता ही और उनसे इस सारी बाते शेर करता ही तब फादर से एक्सिडेंट हो जाता है और उनकी कार पेड़ पर टकरा जाती है और वही उन दोनों की मौत हो जाती है पर उस कार के डिक्की में एक बच्चा सो रहा होता ही और उस रात फादर वहां से गुजर रहे होते हैं और उस बच्चे को वहां से उठा कर अपने साथ ले कर जाते ह और ये बच्चा और कोही नहीं बलकी वर्दा ही था और 16 साल पहले कार में मरा हुआ कपल और कोही नहीं बलकी वर्दा के ही पैरेंट्स होते हैं इस सब बात बताने के मान फादर वर्दा को उसके रियल पैरेंट्स की एक फोटो भी देते हैं उस दिन से वर्दा हर दिन उस बस की इंतजार में बेटा रहता है और इसी तरह चार साल बीच आते हैं और इसी बीच पवित्रा और वर्दा की शादी भी हो जाती है और उनको एक बेटा भी हो जाता है एक दिन वर्दा को अक्षिया का कॉल आता है वो उन दोनों को अपनी ए प्राटन नोटिस करती है और फोन बंध होने के बाद वर्धा को बुलती है कि तुम जब चार साल पहले उस केस की इन्वेस्टियोशन करते वाक्त उस बस में चड़े थे तब भी 29 फरवरी थी और आज भी वही डेट यानि की ओबस हर साल में यानि की 29 फरवरी में ही उस रू के बाद वो दोनों उस बस में बेट कर चले जाते हैं और इसी सीन पर यह मोवी खत्म हो जाती है तो दोस्तों यह थी डायरी मोवी की कान और मुझे पता है कि आपके मन में इस सवाल आ रहा होगा कि वर्धा ने उसमें से तीन ही आद्वियों को कैसे बचाया और बाकि बस में दिखते थे पर वर्धा ने गनस शेकरंग को अरेस्ट करके उन लोगों को न्याय दिलवाय था क्योंकि गनस शेकरंग की वजह से ही इन सब की मौत हो गई थी और जिस आत्मी की बोड़ी खाई में फ्रेश मिली थी ओभी प्रेजेंट टाइम में ही ट्रैवल कर रहा झाल में!